Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों ने कल संडे अपडेट का वीडियो देखा था और मैंने सोचा था कि अपने गार्डन के जो अधूरे काम हैं उनको पूरा करूँगी, तो मेरी तबीयत कुछ कल ठीक नहीं थी, सुबह से ही लग रहा था, तो इस वजह से मैं तबीयत ख़राब होने के कारण नहीं कर पाई थी। तो आज मैंने काम किया है फ्रेंड्स अपने गार्डन में। तो मैं काम करते हुए तो आपको नहीं दिखाऊंगी क्योंकि मुझे ही वीडियो बनाना पड़ता है और वर्क करने पड़ते हैं। तो आज मैंने अपने गार्डन की क्लीनिंग की है, पौधों की भी साफ़ सफाई की है, गमलों की गुड़ाई की है, सभी को फर्टिलाइज़र भी दिया है और अपने गार्डन का एक जो सिरा है मेरा ईस्ट साइड का, उसको मैंने नया सेटअप तैयार भी किया है। तो आप समझ सकते हैं इतना ज़्यादा काम मुझे आज दिन भर लग गए और अभी भी बहुत सारे काम मेरे पेंडिंग पड़े हैं। तो देखिए मेरा जैसे ही मैं छत पर जाती हूँ, सीढ़ियों से जस्ट सामने ये प्लांट मैंने इस तरह से जमाए हैं, रखे हैं, नया सेटअप तैयार किया है। तो यहाँ पर मेरे कोलियस के जितने भी प्लांट थे सबको मैंने पॉट पे रिपोर्ट किया है और बहुत सारे प्लांट को भी फ्रेंड्स मैंने रिपोर्ट किया है। ये राखी बेल देख रहे हैं आप, तो यहाँ पर आप लोगों को पहले भी मैंने दिखाया है। यहाँ पर सारे गुलदाउदी के प्लांट थे, उन सबको मैंने कल हटाया था, यहाँ बिल्कुल खाली था। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने प्लांट अरेंज किए हैं और सभी गमलों की मैंने सफाई भी की है क्योंकि मिट्टी बारिश की वजह से मिट्टी गिरने के कारण पूरे गमले ख़राब हो गए थे, मिट्टियाँ लग गई थी। तो सारे गमलों को, एक एक गमलों को पूरा मैंने कपड़ों से साफ़ भी किया है और इस तरह से यहाँ पर मैंने नया सेटअप तैयार किया है। देखिए तो सारे गमले काफ़ी दिनों से बारिश भी हो रही थी हमारे यहाँ, तो इतने सारे मेरे पास पॉट है फ्रेंड, आप समझ सकते हैं। तो आज मैंने सभी गमलों की मिट्टी की गुड़ाई की है और कुछ गमले की मिट्टी तो बिल्कुल सूख गई थी क्योंकि मैंने पानी नहीं दिया था प्लांट को काफ़ी दिन से बारिश होने की वजह से। तो कुछ में तो पानी थोड़े बहुत अभी मिट्टी गीले थे और कुछ में बिल्कुल सूख गए थे। तो देखिए जो मैंने सीमेंट वाले जो पॉट लेकर मैं आई थी उसमें मैंने कुछ में इम्पेशन के प्लांट लगाए हैं और कुछ में अडेनियम लगा दिए हैं। तो इम्पेशन के देखिए वाइट, ऑरेंज, पिंक और ये पिटूनिया की कटिंग है, ये भी बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। तो ये देखिए मैंने पांच कलर के लाए थे प्लांट और यहाँ पर पिटूनिया, डॉग फ्लावर। तो इम्पेशन के मैं पांच प्लांट लाई थी फ्रेंड्स। यहाँ से देखिए एक ये है पिंक कलर और ये भी थोड़ा डार्क पिंक और ये ऑरेंज कलर, वाइट कलर, ये पांच प्लांट थे। इनसे मैंने बहुत सारे प्लांट तैयार किए हैं। इस वजह से आपको ज़्यादा बूसी भी नहीं लग रहे होंगे क्योंकि मेरा अभी इस समय यही था कि इम्पेशन के प्लांट से मैं बहुत सारे प्लांट तैयार करूँगी, उसमें फ्लावरिंग नहीं लूँगी अभी, अब मैं इनमें फ्लावरिंग लूँगी। तो यहाँ पर का आप लोगों ने कल सेटअप देखा ही होगा मेरा किस तरह से बिखरा हुआ था। तो इस तरह से मैंने आज यहाँ पर सारे गमलों को रखा है और इम्पेशन को, अडेनियम को मैंने बिल्कुल छायादार जगह पे रखा था जहाँ पर कि बारिश का पानी मत पहुँचे क्योंकि ख़राब हो जाते हैं फ्रेंड्स। और जितने भी मेरे गमले हैं, सब में जो सूखी पत्तियाँ टूट टूट कर गिर गई थी, उनको भी मैंने आज पूरा क्लीन किया है। पूरे गमले में जितने भी सूखे पत्ते थे, सभी गमलों के पत्तों को मैंने हटाया है, सबकी गुड़ाई की है। और अभी मैंने सभी प्लांट को, जितने भी मेरे गार्डन में प्लांट है, सबको मैंने वर्मी कंपोस्ट दिया है। क्योंकि एक बार मैं ड्राई फर्टिलाइज़र देती हूँ और सेकेंड बार में लिक्विड फर्टिलाइज़र। तो देखिए फ्रेंड्स, ये अडेनियम का प्लांट है और इसमें छोटे छोटे सी कलियाँ भी आ रही है। तीन प्लांट मैंने लिए थे और ये सीमेंट के पॉट में ख़ास तौर पर अडेनियम के लिए ही लेकर आई थी। तो मैंने सात पॉट लेकर आई थी। तो तीन में अडेनियम लगाए हैं और बाकी में मैंने इम्पेशन के प्लांट लगा दिए हैं, क्योंकि इसमें अच्छा भी लगेगा इम्पेशन का प्लांट। तो आज मैं दिन भर यही सब काम मैंने आज इतने सारे वर्क किए हैं और मुझे तो लग रहा है कि मैंने बहुत सारे काम किए हैं, पर आप लोग बताइएगा, आप लोग गार्डनर्स हैं जो उनको तो पता ही होगा कि कितना ज़्यादा काम हो जाता है गार्डन में। तो ये सारे काम आज मैंने निपटाए हैं और बहुत सारे काम अभी भी मेरे गार्डन में बचे हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा है मेरे बहुत सारे प्लांट थे, उनको मैंने रिपोर्ट भी किया है गमलों में और सारे प्लांट यहाँ से हटाए हैं, रिपोर्ट किए हैं। और यहाँ पर देखिए हैंगिंग पॉट, तो यहाँ से देखिए मेरा गार्डन, यहाँ पर भी मैंने क्लीन किया है, सारे गमलों को हटाकर सबकी गुड़ाई की है। आपको गमलों में दिख भी रहा होगा, कंपोस्ट दिए हैं और जो सूखे पत्ते जो हमारे प्लांट में थे उनको भी हटाया है। और ये वाइट कलर के जो दो प्लांट थे मेरे पास ही गुलदाउदी के, उनको भी मैंने पॉट में शिफ्ट किया। देखिए आज मैंने किया है। और इसी से एक जो मेरा अलग से प्लांट था, पता नहीं कौन से कलर के हैं, उनको एक ग्रो बैग में लगा दिया है। और यहाँ पर देखिए मेरे देसी हिबिस्कस की तीन अलग अलग कलर एक साथ मैंने बंच में लगाए थे और ये ग्रो भी हो गए हैं, पत्तियाँ आनी शुरू हो गई है। लेकिन अभी मैं इसको नहीं निकालूंगी, अभी कुछ दिन और रहने दूंगी, फिर आप लोग को ज़रूर शेयर करूंगी। और यहाँ पर ग्लाडिया के देखिए फ्रेंड्स, मैंने इतनी सारी कटिंग लगाई है क्योंकि मेरे पास प्लांट थे तो मैंने सोचा सीड मंगा के लगाने से बेहतर है कि कटिंग ही लगा लेती हूँ। और यहाँ पर कनेर, तो कनेर भी ग्रो हो गए हैं, साल्विया की कटिंग भी अच्छे से ग्रो हो गई है। और इतने सारे प्लांट मेरे अभी भी बचे हैं रिपोर्ट करने के लिए। तो यहाँ पर भी देखिए इस तरह से मैंने सारे प्लांट को ऐसे अरेंज किया है, छोटे-छोटे पॉट को सामने में रखा है। तो मुझे ऐसा लगता है फ्रेंड्स कि यदि आपके पास समय है, और मेरे पास तो आपको पता ही है समय बहुत कम मिल पाता है, तो मैं हमेशा जो भी मेरा समय मुझे मिल पाता है मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं अपने गार्डन को बिल्कुल अरेंज करके रखूँ, क्योंकि जब भी मैं टेरिस पर आऊँ तो मुझे अपना गार्डन बहुत ही सुंदर लगे, अच्छा लगे, मुझे ये ना लगे कि मुझे अरे ये काम मेरा बच गया है। तो इस तरह से अपने गार्डन को आप बढ़िया साफ़ सुथरा रखिए। जिस तरह से हम अपने घर को क्लीनिंग करते हैं, डीप क्लीन करते हैं, उसी तरह से आज मैंने भी अपने गार्डन की डीप क्लीनिंग की है। समझिए मैंने सारे गमलों को हटाया है, जो मिट्टी है उनको हटा हटा कर मैं आज बहुत सारे वर्क की हूँ। तो इस बीच में मैं वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि वीडियो बनाने के चक्कर में मुझे बहुत ज़्यादा समय लग जाता। और ये कोलियस की कटिंग, और यहाँ पर के सारे मैंने कल तो आप लोगों से शेयर भी किया था, जितने भी गुलदाउदी के प्लांट हैं उनको हटाकर मैंने पीछे साइड अरेंज किया है। और ये पिटूनिया में देखिए बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो पिटूनिया के भी बहुत सारे ब्रांच आज मैंने कट किए हैं जो लंबे लंबे से हो गए थे और उसकी कुछ कटिंग भी लगा दी है। और डायंथस में देखिए कितनी ज़्यादा ब्लूमिंग हो रही है। तो डायंथस में मैं वीडियो फिर से बनाऊंगी कि मैंने क्या किया है जिससे कि मुझे इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग अभी मिल रही है ज़्यादा क्वांटिटी में। और यहाँ पर देखिए पिटूनिया, तो इस साल मेरे गार्डन में पिटूनिया के एक ही कलर के प्लांट बहुत सारे निकल गए, क्योंकि मैं बेबी प्लांट लेकर आई थी फ्रेंड्स, मुझे पता भी नहीं थे कि कौन से कलर के हैं। और यहाँ पर कुछ कटिंग इम्पेशन की मैं लगाई थी, इनको मैंने अब सनलाइट में रखना शुरू किया है क्योंकि ये ग्रो हो रही हैं। और कार्नेशन के दो प्लांट लेकर आई थी मैं, देखिए बहुत ही खूबसूरत हैं इनके फ्लावर्स। और इसकी भी कटिंग मैं दो चार कटिंग लगाई हूँ जो अभी ग्रो हो रही हैं। और मेरी गोल्ड, तो मेरी गोल्ड देखिए कितना खूबसूरत येलो कलर, ऑरेंज कलर। तो और एक ये डहेलिया देखिए, भैया ने कहा था ये डबल कलर में आएंगे, तो मुझे भी लग रहा है फ्रेंड्स येलो और वाइट कॉम्बिनेशन में शेडेड में आएंगे। तो इसमें ब्रांच मैं कम रखी हूँ, इस लाम से कलियाँ भी बड़ी लग रही हैं और फ्लावर्स भी। और आज गार्डन में काम करते करते एक बात मुझे भी पता चली, तो मुझे लगा फ्रेंड्स आप लोगों से भी शेयर करती हूँ। वो वर्बीना प्लांट के बारे में है। मैंने तो कटिंग लगाई थी तो ब्रांच कट कट करके लगाई थी, लेकिन आज जब मैंने गुड़ाई की तो मैंने देखा कि देखिए इनके ब्रांच के हर ब्रांच के ए, एक एक इंच की दूरी पर इस तरह से रूट्स निकलती हैं। देखिए अगर ये मिट्टी पे टच हो रही हैं तो इनमें रूट्स भी आने लगती हैं, जो कि मुझे पहले पता नहीं था। मैंने तो ऊपर से कटिंग ले लेकर लगाई थी। और यहाँ पर मैं आपको अच्छे से दिखाती हूँ, देखिए ये मिट्टी से टच हुई थी ये ब्रांच और इनमें छोटी छोटी सी रूट्स निकल रही है। तो आप चाहें तो इससे बहुत आसानी से कटिंग लगा सकते हैं। बस इससे रूट से थोड़ी दूरी पर आप इसको कट कर दीजिए और किसी भी छोटे से पॉट में या गमले में आप लगा दीजिए, बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। जबकि मैंने तो ऊपर से ऊपर की जो टिप होती है उनको कट करके यहाँ पर से देखिए, जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको, यहीं से मैंने कट करके लगाया था। उस समय रूट्स नहीं थी, लेकिन अभी जब मैं इनको वर्क कर रही थी अपने गार्डन की और मैंने गुड़ाई की और वर्मी कंपोस्ट दिया, तब मैंने देखा कि अरे इसमें तो नीचे से भी रूट्स आती हैं, जिससे कि हम आसानी से वर्बीना की बहुत ज़्यादा कटिंग लगा सकते हैं। तो इस पर भी मैं आप लोगों को बताती हूँ फ्रेंड्स कि जब भी आप वर्बीना की अभी कटिंग आप लगाइए और गर्मी में ढेर सारे फ्लावर्स पा सकते हैं इसमें आप, क्योंकि ये साल भर भी फ्लावरिंग करता है अगर आप अच्छे से रखें तो। तो इस तरह से फ्रेंड्स जब हम गार्डन में काम करते हैं तो हमें भी गार्डन से बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है करते करते गार्डनिंग। और देखिए मेरा ये वाला काम तो पेंडिंग ही पड़ा है, सारे मिट्टी को मैं अभी सूर्य का प्रकाश अभी आठ दिन तक रखूँगी इसी तरह से, ताकि अच्छे से मिट्टी मेरा अच्छा हो जाए। और ये मेरा सेंटर गार्डन पर मैंने इतने सारे प्लांट जो मैंने ग्रो बैग में लगाए हैं, सबको यहाँ पर रख दिया है, ताकि इनको धूप भी मिले और छाया भी मिले। तो इस एकदम डायरेक्ट सनलाइट तो नहीं आती इन पर। और ये देखिए, ये चांदनी का पेड़ हम लोग कहते हैं, चांदनी का प्लांट है, मिनी मेरी गोल्ड है। इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और कोलियस की मैंने बहुत सारे कटिंग भी लगाए हैं, आप लोग देख रहे हैं। और चांदनी के भी कुछ कटिंग लगाए हैं। और यहाँ पर देखिए, इस तरह से मेरा गार्डन बिखरा पड़ा है। और मैं दिन भर काम करने के बाद सोचिए फ्रेंड्स, मेरा इतना काम अभी भी पेंडिंग है। और ये देखिए रोज़ रोज़ में बहुत अच्छी फ्लावरिंग चल रही है, क्रीम कलर के रोज़ हैं, रेड कलर के हैं। और यहाँ पर कुछ को गुलदाउदी के भी प्लांट है जिनमें फ्लावरिंग हो रही है तो मेरा मन नहीं कर रहा है इनको कट करने का। तो मैं अभी जिनमें कलियाँ हैं उनको रहने दूँगी, उसके बाद इन सब गमले में नाम लिखकर जिस कलर के हैं इनको सबको प्रूनिंग कर दूँगी। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने जितने भी मेरे गुलाब के प्लांट थे सबको मैंने प्रूनिंग कर दी थी। प्रूनिंग के बाद देखिए नए नए ब्रांच निकल रहे हैं। तो इस तरह से मैंने आज बहुत सारे काम किए, फर्टिलाइज़र दिए प्लांट को। और यहाँ पर देखिए मेरा टेरिस का एक सिरा बिल्कुल इस तरह से गंदा पड़ा है, तो प्लीज़ इग्नोर कीजिएगा। आप समझ सकते हैं काम करने के एक ही दिन में तो मैं इतना ज़्यादा काम नहीं कर पाऊँगी, जितना मुझसे होता है उतना ही करती हूँ। और इतने सारे मैंने कटिंग लगाए हैं देखिए। तो कुछ मैंने कटिंग जो गर्मी सीज़न में जो चलते हैं प्लांट उनकी भी लगाई है। मॉस रोज़ है और बहुत सारे हैं। और यहाँ पर देखिए इस ये जो कटिंग आप देख रहे हैं वर्बीना की, मैंने वैसे ही लगाए हैं, इनमें रूट्स नहीं आई हैं लेकिन ये ग्रो हो जाएँगी। लेकिन जो मैंने आपको बताया है उस तरीके से आप ज़रूर लगाइएगा। और ये देखिए कोलियस का प्लांट मैंने अभी यहाँ लाकर रखा है, जो काफ़ी अच्छा हेल्दी हो गया है। तो बस फ्रेंड्स, आज मैंने यही काम किया है, एक नया सेटअप तैयार किया है और अपने गार्डन को थोड़ा सा अरेंज किया है। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो ज़रूर आप लोग को अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मेरा गार्डन दिखता है। तो हमेशा गार्डन की सफाई करते रहिए, ये नहीं कि प्लांट लगा दिए उसके बाद अपने गार्डन को ऐसे ही छोड़ दें, तो ऐसा मत कीजिए। आप लोग अपना धीरे धीरे जैसे ही आप लोग को समय मिलता है आप लोग अपने गार्डन की साफ़ सफाई कीजिए। और ख़ासकर अभी बा, बारिश हुई है तो बारिश होने के बाद तो हमारे गमलों की मिट्टी को गुड़ाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है फ्रेंड्स। तो आप गमलों की मिट्टी को गुड़ाई भी कीजिए, फंगीसाइड का स्प्रे भी कीजिए। और कुछ में इंसेक्ट अटैक भी हुए हैं, जैसे हिबिस्कस के प्लांट है, कुछ गुलदाउदी के प्लांट है, तो उनमें इंसेक्टिसाइड भी अप्लाई कीजिए। और जब भी इंसेक्टिसाइड डालते हैं आप, अप्लाई करते हैं, स्प्रे करते हैं, तो आप शाम के समय कीजिए, चार से पाँच के बीच में कीजिए। ज़्यादा धूप है तो पाँच बजे कीजिए, जिससे कि अच्छे से जो है इंसेक्ट जो हमारे प्लांट्स को छोड़कर भाग जाएं या ख, या फिर ख़राब हो जाएं। तो इंसेक्टिसाइड शाम के समय ही अप्लाई कीजिएगा।
और जितने स्पेंड फ्लावर हैं, उन सबको भी मैंने आज बहुत सारे कट करके हटाए हैं। वैसे तो मैं डेली करती हूँ, लेकिन आज और जो बचे हुए थे, उनको हटाया है। पिटूनिया की बहुत सारी ब्रांचेज मैंने कट की है, जो लंबी लंबी ब्रांच निकल रही थी। तो इस तरह से गार्डन के वर्क थोड़े थोड़े से करके बहुत सारे वर्क बहुत ज़्यादा मेरे पेंडिंग पड़े थे, उनको मैंने क्लीन किया है। और कुछ प्लांट देखिए मेरी गोल्ड के मैंने कटिंग लगाए थे, इनको भी मैंने रिपोर्ट किया है। इनको पॉट में शिफ्ट किया है, कुछ को ग्रो बैग में किया है फ्रेंड्स। तो हर एक एक प्लांट की रिपोर्टिंग वीडियो बनाना संभव नहीं हो पाता है, आप समझ सकते हैं, लेकिन जितना हो सकता है मैं ज़रूर करती हूँ। और ये कनेर में मेरे पहले बार फ्लावरिंग शुरू हो रही है, पता नहीं कौन से कलर के हैं। और यहाँ पर सारे मेरे और भी नींबू के प्लांट हैं और ये देखिए सहतूत का प्लांट है। तो फिर एक नए वीडियो के साथ आप लोगों से मिलूँगी फ्रेंड्स। उससे पहले थोड़ा सा ये एस्टर के नए नए कलर्स आज मेरे गार्डन में खिले हैं तो दिखाती हूँ। रेड कलर, रानी कलर, पर्पल कलर।